Hello students, this is your next part of narration, optative sentences. देखिए ऑप्टेटिव सेंटेंसेस में क्या होता है, डिज़ायर्स मिलती हैं, इच्छाएँ मिलती हैं, और इच्छाएँ हमारी अच्छी भी हो सकती है, बुरी भी हो सकती है, दोनों तरह की हो सकती है, या फिर ईश्वर से प्रार्थना भी हो सकती है। तो क्या है, in these sentences we find desires of a person. किसी व्यक्ति की हमें इच्छाएँ शो होती हैं ऑप्टेटिव सेंटेंसेस में। अब इसके रूल देखिए। Reporting verb said to is change into wished, cursed, prayed, etc according the sense of reported speech. भाई रिपोर्टेड स्पीच जब आप पढ़ते हैं, रिपोर्टेड स्पीच जो कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर होती है, उसे जब आप पढ़ते हैं तो आप उसे पढ़ के ये अनुमान लगा लेते हैं कि ये किसी ने हमारे लिए अच्छी बात कही है, हमारे लिए बुरी बात कही है, या हमारे लिए प्रार्थना की है। तो ये सब देखकर हम क्या करते हैं, सेट टू को विज्ड में, कर्स्ड में, प्रेड में बदल देते हैं। Comma inverted comma are removed and connective word that is used. इसमें भी क्या कर रहे हैं, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हटा के कंजक्शन डैट लगा रहे हैं। और क्या है third point, note of interjection. भाई इंटरजेक्शन का जो मार्क होता है वो उसे इज रिमूव्ड, हटा दिया जाता है, and full stop is used in place of it. और इसके स्थान पर क्या करते हैं, फुल स्टॉप लगा देते हैं। अब एग्जाम्पल्स देखिए। अब देखिए फर्स्ट एग्जाम्पल आपका दिया है, he said to me may you live long. तो मे यू लिव लॉन्ग जब बोला गया है तो आप खुद ही समझ सकते हैं कि ये हमारे लिए क्या है, भाई विश की गई है, अच्छी बात बोली गई है, ठीक है। तो हमने सेट टू जो दे रखा है इसे किसमें चेंज कर दिया, विश्ड में चेंज कर दिया, ठीक है। कॉमा इन्वर्टेड कॉमा जो दे रखे हैं उसे डैट में लगा दिया। अब देखिए हमारा जो सेंटेंस होता है, मैंने बताया है जब हम इसे बनाते हैं, कोई भी सेंटेंस है, चाहे एक्सक्लेमेटरी है, इम्परेटिव है या फिर हमारा ऑप्टेटिव है, हम उसे जब नरेशन बनाते हैं तो बाद में सिंपल कर देते हैं, असर्टिव कर देते हैं। जिसका रूल क्या रहता है, पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर हेल्पिंग वर्ब लिखेंगे, फिर मेन वर्ब लिखेंगे, ठीक है, फिर ऑब्जेक्ट लिखेंगे और फिर अदर लिखेंगे, अगर है तो ठीक है। तो हम ये करते हैं। तो हम क्या लेंगे, पहले इसमें सब्जेक्ट लेंगे। सब्जेक्ट क्या है, यू। अब यू क्या है, सेकंड पर्सन का प्रोनाउन है, और ये जो सेकंड पर्सन के प्रोनाउन होते हैं किसके अकॉर्डिंग चेंज होते हैं, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। तो ऑब्जेक्ट क्या है, मी। तो क्या हो जाएगा, ही विश्ड दैट. अब ये मी का सब्जेक्ट क्या हुआ, आई हो गया। भाई यू भले ही सेकंड पर्सन का प्रोनाउन है, लेकिन यहाँ पे एज ए सब्जेक्ट यूज़ हुआ है। जब एज ए सब्जेक्ट यूज़ हुआ है तो फिर क्या है, तो मी का भी सब्जेक्ट लेना पड़ेगा और मी का सब्जेक्ट है आई। तो क्या हो गया? आई। अब हेल्पिंग वर्ब क्या है इसमें? मे। और मे को हम किसमें चेंज करते हैं? माइट में। तो माइट हो गया। तो I might live long, भाई वर्ब क्या हो गई? लिव हो गई। ठीक है, अदर में क्या आ गया? लॉन्ग आ गया। अब समझ में आ गया होगा ये सेंटेंस। ऐसे ही देखिए, अब जैसे इसी में था सेड टू मी, विश्ड लिख दिया है भले ही हमने, तो विश्ड मी भी कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे ही नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, द हर्मिट सैड, हर्मिट जानते हैं आप क्या होता है? संत होता है। ठीक है, उसने क्या कहा? May you all go to hell. अब ये क्या है, हमें देख के ही पता चल रहा है कि ये क्या कहा गया है, हमारे लिए बुरी बात कही है कि जाओ नर्क में, तुम सब नर्क में जाओ, इस तरह से कहा गया है। तो हम इसको कैसे चेंज करेंगे? The hermit cursed that, hermit ने श्राप दिया कि भाई सैड किसमें चला गया? कर्स्ड में, डैट की, they all might go to hell. हमने दे क्यों लिया? यू वही है, आप समझ गए होंगे क्या चीज़ है ये, सेकंड पर्सन का प्रोनाउन, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जाता है, ऑब्जेक्ट हमारा नहीं दिया है। जब हमारा ऑब्जेक्ट नहीं दिया होता है तो हम क्या करते हैं, फर्स्ट पर्सन या फिर थर्ड पर्सन का कोई प्रोनाउन मान लेते हैं। तो हमने यहाँ पे क्या मान लिया, the hermit said to them मान लिया। देम मान लिया तो उसी के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे क्या कर दिया, ये दे कर दिया। ठीक है, that they all might go to hell. इसी तरह से नेक्स्ट वाला एग्जाम्पल देखिए, ही सेड टू मी, उसने मुझसे कहा, मे गॉड हेल्प यू, ईश्वर आपकी सहायता करे। तो ये क्या हो गया, ये प्रार्थना हो गई, प्रार्थना हो गई, इसलिए हमने सेड टू को प्रेड में बदल दिया। तो ही प्रेड डैट, अब वही सब्जेक्ट लेना है पहले, सब्जेक्ट क्या है, गॉड, तो गॉड और मे का क्या हो गया, माइट हेल्प मी, उसी हिसाब से चल रहा है। देखो पहले हमारा सब्जेक्ट आया गॉड, फिर हमारा क्या हो गया, माइट क्या है, हेल्पिंग वर्ब हो गई, फिर हेल्प क्या हो गया, मेन वर्ब हो गई। और ऐसे ही ये यू को हमने किसके अकॉर्डिंग बदल दिया, सेकंड पर्सन का प्रोनाउन है इसलिए मी के अकॉर्डिंग बदल दिया। ठीक है, तो भाई ये यहाँ पर एज ए ऑब्जेक्ट है तो मी का भी ऑब्जेक्ट मी हो गया, इसलिए कोई दिक्कत नहीं हुई। इसी तरह से देखिए फोर्थ पॉइंट आपका, if reported speech start with the words good bye और good night, then reported verb said और said to is change into bade. यानी आपको इतना ध्यान रखना है, अगर रिपोर्टेड स्पीच आपकी गुड बाय या गुड नाइट से शुरू होती है तो सैड किसमें जाता है, बेड में जाता है। ठीक, अब इसका एग्जाम्पल देखिए, थोड़ा ऊपर चला गया, एक मिनट दिख तो रहा होगा आपको।
देखिए, आनंद सैड, आनंद ने कहा good night Krishna, good night Krishna, we will meet again tomorrow, हम कल दोबारा मिलेंगे। अब देखिए, जब इसमें हमें पता चल गया हमारी रिपोर्टिंग, वो सॉरी रिपोर्टेड स्पीच स्टार्ट किससे हुई, गुड नाइट से, तो हमने क्या कहा, आनंद बेड, बेड में बदल दिया किसको, सैड को। Anand bade good night to Krishna. भाई कुछ चीज़ें तो हम सेंस के अकॉर्डिंग लगाते हैं। अब इसके बाद ये दूसरी बात कही गई है, तो अब इसमें हमें दिया नहीं है, लेकिन क्या है, एंड सैड हमने अपनी तरफ से जोड़ा, क्योंकि हम जो डायरेक्ट सेंटेंस है उसे देख के हमें हमें अनुमान लग रहा है कि हमें क्या करना चाहिए। तो Anand bade good night to Krishna and said, और क्या कहा, अब फिर वही रूल लगाते हैं, वी सेकंड पर्सन, वो सॉरी क्या है ये, फर्स्ट पर्सन है, ठीक है, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जाएगा, ठीक, और सब्जेक्ट क्या है, आनंद, तो क्या होगा, we will meet again tomorrow. अब एक चीज़ और है, इसमें आनंद ने केवल अपने लिए नहीं कहा है, दूसरे को मिलाकर कहा है, इंक्लूड करके कहा है, और जहाँ पर इंक्लूड करके कहा जाता है तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, दे लगाते हैं। यानी वैसे तो आनंद के अकॉर्डिंग चेंज होना चाहिए, लेकिन क्या है इसमें आनंद और वो पर्सन खुद उन दोनों को मिला के कहा है। भाई जब मैं और एक दूसरा व्यक्ति होता है तो हम मिलाकर हम कहते हैं इसी तरह से, या फिर वे कहते हैं, तो वो सब हो गया। तो Anand bade good night to Krishna and said that they would, भाई विल का क्या हो जाएगा, वुड हो जाएगा, ठीक। अब एक चीज़ और ज़रा ध्यान रखिए आप, यहाँ पर विल दिया है ना वी के साथ, जबकि शैल होना चाहिए, तो हम दे के साथ वुड ना करके शुड कर देंगे, इसे आप शुड कर लेना बेटा, ठीक है। तो they should meet again the next day, इसका मतलब क्या हो गया, आनंद ने कृष्णा को गुड नाइट बोला और कहा कि वो कल यानी अगले दिन अवश्य मिलेंगे, ठीक है। जब दे के साथ वुड आया, सॉरी शुड आया, तो क्या होगा, अवश्य हो गया, क्योंकि यहाँ वी के साथ ऊपर विल आया यानी अवश्य हो गया। ये समझ में आ जानी चाहिए, कई बार बता चुकी हूँ आपको। ऐसे ही नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, ही सैड, उसने कहा गुड बाय माय फ्रेंड, तो he bade good bye to his friends, simple हो गया, ठीक है। ऐसे ही नेक्स्ट रूल देखिए, if reported speech start with the words good morning, अगर रिपोर्टेड स्पीच गुड मॉर्निंग से शुरू होती है तो क्या करते हैं भाई, तो सैड या सैड टू को विश्ड में चेंज कर देते हैं, ठीक, विश्ड में चेंज कर देते हैं। तो देखिएगा, Ravi said good morning my friends, तो Ravi wished his friends good morning, ठीक है। या फिर इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, Ravi wished good morning to his friends, बिल्कुल सिंपल है ये, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आपको। I hope you understand.